और हमारे साथ इस वक्त बिहार सरकार में मंत्री शहनवाज हुसैन मौजूद हैं। शहनवाज जी, स्वागत है आपका TV9 Bharatvarsh के इस कॉन्क्लेव में। सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूंगा कि आखिर यह दशा क्यों हो गई कि एनएमसीएच जैसे अस्पताल के सुप्रिंटेंडेंट को यह कहना पड़ता है कि ऑक्सीजन की कमी है, सप्लाई हो नहीं रही, मरीजों की जान जाएगी और ठीकरा मेरे सिर फूटेगा, इसलिए अच्छा यही होगा कि मुझे पदमुक्त कर दिया जाए।
नहीं, ये सही है कि महामारी बहुत बढ़ी है और जो ऑक्सीजन की शुरू में जो कमी हो रही थी उसको पूरा कर लिया गया है।
हम्म।
ख़ुद स्वास्थ्य मंत्रालय इस पे काम कर रहा है और ख़ुद हमारा भी विभाग जो उद्योग विभाग है, जो जहाँ जहाँ और ऑक्सीजन सिलेंडर बनते हैं उनसे कोऑर्डिनेशन पे हम लोग लगे हैं और ऑक्सीजन की कोई कमी नहीं रहने दी जाएगी।
हम्म।
क्योंकि जिस तादाद में पेशेंट आए थे उस तादाद में ऑक्सीजन सिलेंडर की कमी हुई थी और लेकिन वो पूरी कर ली गई है।
हम्म।
और बिहार में ऑक्सीजन की कमी से कोई हताहत न हो, इसका पूरा ख्याल किया जा रहा है। खुद मुख्यमंत्री ने कल भी बैठक की थी, आज भी वो बैठक कर रहे हैं, खुद मॉनिटर कर रहे हैं, हम सब लोग उसमें लगे हैं।
हम्म। हम्म।
ये महामारी में जो दुश्वारियां हैं वो सबको मालूम है, क्योंकि इतनी बड़ी तादाद में पेशेंट आएंगे। अभी तो कई हॉस्पिटल को बदल गया दिया।
नहीं शहनवाज साहब, दिक्कत यही है कि सब कुछ तो पहले से मालूम था और फर्स्ट वेव जब आई थी और उसने हाहाकार मचाया था तो हमें पता था कि सेकेंड वेव जो है वो और ज्यादा नुकसान कर सकती है और ज्यादा भयावह साबित हो सकती है। उसके बावजूद भी सिस्टम सोता क्यों रहा? आज सिस्टम वेंटिलेटर पर क्यों नजर आ रहा है बिहार में?
नहीं, सिस्टम वेंटिलेटर पे नहीं है। बिहार में जिन जिन अस्पताल में, क्योंकि बड़ी तादाद में कोरोना की महामारी फैली है, कई ज़िलों में भी बहुत लोग इससे पीड़ित हुए हैं और ज़्यादातर लोग पटना की तरफ आते हैं, तो पटना में भी जितने अस्पताल हैं, ख़ासकर जो एम्स था उसको पूरा कोविड कर दिया गया है, एमएनसीएच को कर दिया गया है, कई अन्य अस्पतालों को भी पूरा कोविड कर दिया गया है और उसमें जो ऑक्सीजन की जो सप्लाई है उसको भी सुनिश्चित कर लिया गया है।
हम्म। हम्म।
तो कठिन समय है, लेकिन कठिन समय में सरकार जागरूकता से इसको करने में लगी हुई है।
आपने हाल ही में मंत्रालय का जिम्मा संभाला बिहार में शहनवाज साहब, क्या आपको लगता है कहां कमियां रह गईं? इतने सालों का, पंद्रह सालों से ज्यादा वक्त का नीतीश कुमार का शासन, आज क्यों यह दशा है कि लोग कोरोना से, मुझे लगता है कि लोग, लोगों की मौत तो हो ही रही है, लेकिन लापरवाही से और इलाज ना मिलने की वजह से भी बिहार में लोगों की मौत हो रही है। ये अपने आप में और चिंताजनक है। ये स्थिति क्यों पैदा हुई?
देखिए, जो कोरोना का जो ये वेव आया है वो बहुत ख़तरनाक है और आप जानते हैं कि फर्स्ट वेव में तो मैं भी शिकार हो गया था और मैं भी पॉजिटिव हो गया था जब बिहार के इलेक्शन के वक्त में।
जी। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
अभी भी हमारे परिवार के कई लोग पॉजिटिव हैं और उनका इलाज चल रहा है दिल्ली में।
जी।
आ, मैं खुद देख रहा हूँ कि जहाँ भी लोग फ़ोन कर रहे हैं मदद हो रही है।
हम्म।
जहाँ तक बिहार सरकार का सवाल है, बिहार सरकार पूरी कोशिश करती है और कोशिश में कोई क्यों चाहेगा कि हमारे यहाँ कमी हो। हमारी सरकार तो पूरी ताकत से लगी है और ख़ुद इसको मॉनिटर किया जा रहा है। जैसे हमने आपको बताया कि हमारे भी जो इंडस्ट्री मिनिस्ट्री के जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं ब्रजेश मल्होत्रा जी, मैंने उनसे, उन्होंने बताया कि जहाँ जहाँ झारखंड से और जहाँ बिहार में ऑक्सीजन बन रहा है वहाँ खुद हमारा डिपार्टमेंट भी लगा है कि ऑक्सीजन की सप्लाई में कोई कमी नहीं हो और पूर्ति की जाए।
हम्म। हाँ, ये आपने अपने डिपार्टमेंट की बात की, आप मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज संभाल रहे हैं, उद्योग मंत्रालय का जिम्मा आपके पास है शहनवाज भाई, और इस वक्त हमारे साथ बहुत सारे एक्सपर्ट्स भी मौजूद हैं और थोड़ी देर पहले सबकी तरफ से राय ये आई कि इंडस्ट्रीज को दी जाने वाली जो ऑक्सीजन है उसको मेडिकल ऑक्सीजन में कन्वर्ट करके डाइवर्ट किया जाए अस्पतालों को, इसकी बहुत ज्यादा जरूरत है।
तो इसको हम एकदम वह वो जी जी कर दिया गया।
ये बिहार में हुआ है?
जी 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 वही मैंने मैं ये हो गया। मैं तो इसीलिए आपके सवाल से पहले ही जो सवाल आपके पैनलिस्ट ने उठाया होगा मैंने नहीं सुना, लेकिन आपने अगर समीर साहब कहा है तो मैं आपको पहले बता रहा हूँ कि हमारे यहाँ भी इंडस्ट्री मिनिस्ट्री भी पूरी तरह इसी काम पे लग गई है।
हाँ। अच्छा।
हमने और कोई काम हम कर ही नहीं रहे हैं। हम कैसे ऑक्सीजन की सप्लाई पूरी तरह पहुँचे हॉस्पिटल्स को, इसके लिए पूरी सरकार लगी है।
हम्म।
खुद मुख्यमंत्री जी इसको खुद मॉनिटर कर रहे हैं, हम लोग उसको खुद मॉनिटर कर रहे हैं। बिहार में भी कोई कमी ना हो इसका ध्यान रखना हमारा फ़र्ज़ है, हमारी जिम्मेदारी है।
हम्म। नहीं, ये अच्छी बात है, निश्चित तौर पर ये अच्छी बात है और ये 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 कोशिशें जो हैं बहुत ज़रूरी हो गई हैं इस वक्त शहनवाज भाई, बिल्कुल आपने सही कहा।
लेकिन जो कहा जा रहा है कि एकदम नहीं है वो जी।
फिक्र आपकी, सोमवार से शुक्रवार रात 9 बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।